नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे singhare ke atta ka halwa. तो अभी नवरात्रि चल रहा है और नवरात्रि में नौ दिन फलहार लोग करते हैं और हमारे चैनल में हर दिन एक फलहार का रेसिपी आ रहा है जो आप लोग ज़रूर सर्च कीजिएगा, ज़रूर देखिएगा और आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है ज़रूर बताइएगा। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में एक कटोरी लेंगे सिंघाड़े का आटा। तो सिर्फ बिना घी का ही हम इसे एक से दो मिनट तक रोस्ट करेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम में, जिससे हमारे आटे में जो भी नमी है वो आराम से निकल जाए। और बाज़ार का ये आटा है तो इसे ज़रूर आप पैकेट का हो तो उसे ज़रूर छान लीजिएगा। अब डालेंगे इसमें घी। सिर्फ तीन चीज़ों से यह हलवा बनेगा, घी, आटा और चीनी। तो घी को हम दो पार्ट में डालेंगे। इसमें घी अच्छा जाता है और घी से ही इसका टेस्ट बढ़िया होता है, तो इसलिए ज़रूर घी में ही बनाइएगा। तो ये सौ ग्राम से थोड़ा ऊपर आटा है, तो सौ ग्राम के करीब इसमें घी जाएगा ही। इसे डाल करके इसे हमें भूनना है बिल्कुल लो फ्लेम में। अब इसका कलर देखिए और बाद में इसका कलर बहुत चेंज हो जाएगा। तो लो फ्लेम में इसे चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है। तो ये फलहार है, ये जो हम लोग खाते हैं ना सिंघाड़ा, पानी में जो तैयार होता है जो फल के रूप में, उसी को सुखा करके और उसी का ये पाउडर के रूप में रहता है, जो कि इसका हलवा बहुत ही शानदार बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है ये। अब व्रत में क्या, बिना व्रत का भी आप इसे बना के खा सकते हैं और बहुत ही आसान है बनाना। तो इसे चलाते रहना है, इसे छोड़ना नहीं है। तो देखिए अब इसका कलर भी चेंज हो गया, इसकी खुशबू पूरे किचन में फैल चुकी है और बहुत ही समझ में आ रहा है कि हाँ हमारा हलवा बन रहा है। तो ये एक कटोरी आटा है जिसमें हम तीन कटोरी पानी डालेंगे। तो ये दूसरा है और ये तीसरा। तो तीन कटोरी डाल करके ये पानी बहुत ही सोख करता है। अब इसमें डालेंगे हम चीनी। तो एक कटोरी चीनी से थोड़ा हमने कम डाला है। आप अगर बहुत मीठा खाते हैं तो पूरा डाल दीजिए, नहीं तो थोड़ा आप कम भी डाल सकते हैं। और इसी तरह से इसे हमें चीनी को भी मेल्ट करना है और इसे हमें दबा दबा करके इसमें जो भी लम्स है ना उसे हमें फ्री करना है।
तो इस तरह से हमें चलाते चलाते और बिल्कुल लो फ्लेम में इसे पकाना है और ये आराम से ये पकेगा और ये गाढ़ा हो जाएगा। तो चीनी डालने के बाद देखिए इसका कलर थोड़ा और चेंज हो गया है। तो इसे चलाते रहना है और इस तरह से देखिए पूरा जो भी है गुठली सब अच्छी तरह से टूट चुका है और ये बहुत ही स्मूथ बन चुका है ये हमारा जो halwa. तो इसी तरह से हमारा और देखिए और धीरे धीरे और गाढ़ा होते जाएगा ये। तो ये देखिए लमसम तैयार हो चुका है ये। अब किसी थाली में हम घी लगा के पहले से तैयार रखेंगे और ये देखिए तैयार हो गया है। तो अब करेंगे गैस को बंद और ये जम जाएगा आराम से। और इसे हम थाली में जल्दी से निकाल लेंगे क्योंकि ये ठंडा होने के बाद सेट हो जाएगा। तो गर्मा गर्म ही इसमें डालेंगे हम थाली में, ऐसे हम फैला देंगे। तो इसे चारों साइड फैला देंगे और ये ठंडा हो जाएगा और ये अपना आकार ले लेगा। तो चारों साइड में हम इसे एक सा कर देंगे। अगर थोड़ा मोटा पतला भी होगा कोई दिक्कत नहीं है। और इसे हम इसी तरह से स्टैंड पे ही छोड़ देंगे एक घंटे के लिए और ये ठंडा होगा तब इसे हम कट करेंगे। तो है ना ये आसान और ये बहुत ही फटाफट बन जाता है। तो देखिए अब ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब इसे चाकू से कट लगाएंगे। जैसा भी आपको चौकोर करना है या डायमंड शेप में आपके ऊपर है, छोटा बड़ा जो भी साइज है आप इसे कट कर लीजिए। और देखिए इस तरह से ये हमारा तैयार हो गया है और बिल्कुल ठंडा भी हो गया, ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। और ये इस तरह से आप पीस निकालिए, देखिए कितना बढ़िया ये जो हमारा singhara ke atta ka halwa बन करके तैयार हो गया है। अब इसे आप व्रत में खाएं, खिलाएं और ये बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही यमी बनता है।
लगता है हमें सबों को पसंद आता होगा। कितना बढ़िया कलर भी आया है ये और बहुत बढ़िया। इसे भूनने के समय में थोड़ा सा लास्ट में गैस को बंद कर देंगे और जब पानी डालेंगे तब गैस को ऑन करेंगे। इससे हमारा जो आटा जलेगा नहीं और बहुत परफेक्ट बन के तैयार होगा हमारा halwa. तो इस तरह से ये halwa की रेसिपी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें। धन्यवाद।